हेलो एवरीवन, तो टाइप्स ऑफ function की सीरीज़ में हम अब दो और नए function देखने वाले हैं इस Video में। एक signum function, दूसरा ग्रेटेस्ट इंटीजर function. तो चलिए signum function से शुरू करते हैं। अब ये signum function क्या होता है, सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन देखेंगे, फिर Graph देखेंगे, फिर Domain और रेंज डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो signum function की डेफिनेशन कुछ इस प्रकार है। तो आपका signum function डिफाइन है f x is equal to, ये आपका होता है मोड एक्स अपॉन एक्स, ठीक है, और एक डेफिनेशन होती है जीरो। अगर आपका एक्स जीरो है तो, तो आपका एफ एक्स जीरो होगा, और अगर आपका एक्स जीरो नहीं है तो आपका एफ एक्स होगा मोड एक्स अपॉन एक्स। ये समझ आपको नहीं आया होगा, कोई बात नहीं, अब समझ आएगा। इसको मैं कर लेता हूँ ब्रेक। ब्रेक कैसे करूँगा? मॉड function को ब्रेक करना हमको आता है। मॉड function को कैसे ब्रेक करते हैं? मॉड function आपका जो एक्स होता है वो आपका, अगर एक्स आपका पॉजिटिव है, अगर एक्स आपका जीरो या जीरो से बड़ा है तो तो एक्स देता है वो, और एक्स आपका अगर नेगेटिव है, नेगेटिव मतलब जीरो से छोटा है, तो आपको ये माइनस एक्स देता है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास अगर एक्स जीरो है तो तो जीरो ही आएगा, ठीक है, और अगर एक्स जीरो नहीं है तो ये आएगा। ठीक है, अब एक्स जीरो नहीं है, इसका मतलब या तो एक्स जीरो से बड़ा होगा या एक्स जीरो से छोटा होगा। ठीक है, तो मैं वही को इसको ब्रेक करके उसी फॉर्म में लिख रहा हूँ। ठीक है, ये देखो यहाँ पे मैंने लिखा अगर एक्स जीरो है तो तो मुझे जीरो ही मिलेगा। ठीक है, अगर एक्स जीरो नहीं है तो क्या हो सकता है, या तो जीरो एक्स से, या तो एक्स जीरो से छोटा होगा या एक्स जीरो से बड़ा होगा। ये तो दो पॉसिबिलिटीज़ हैं। अगर एक्स जीरो के इक्वल नहीं है तो या तो बड़ा होगा या छोटा होगा। तो अब इन दोनों के केस में हम लिखते हैं डेफिनेशन function की। अगर एक्स आपका जीरो से बड़ा है, ठीक है, जब एक्स जीरो से बड़ा होता है यहाँ पे देखिए तो हमको एक्स ही मिलता है, राइट। तो ये भी जो मॉड एक्स अपॉन एक्स है, ये मॉड एक्स अपना एक्स हो जाएगा क्योंकि ये जीरो से बड़ा है, तो मॉड एक्स अपना हो जाएगा एक्स और एक नीचे वाला एक्स रहेगा एक्स, राइट। जब एक्स जीरो से बड़ा होगा तो अपना एफ एक्स हो जाएगा एक्स अपॉन एक्स। ये कैसे आया? ये जो ऊपर वाला एक्स है ये मॉड एक्स बन गया एक्स और नीचे वाला एक्स सेम ही रहा है, राइट।
अब जब x हमारा नेगेटिव है मतलब जीरो से छोटा है, जब x zero से छोटा होता है तो मॉड x की वैल्यू माइनस एक्स होती है। तो बस ये जो मॉड x है ना, इसमें मैं माइनस एक्स रख दूंगा, तो यहाँ पे मैंने माइनस एक्स रख दिया बस, और नीचे वाला x as it is रहेगा x। तो ये आ गया माइनस एक्स अपॉन एक्स जब x negative है। अभी भी आपको समझ नहीं आ रहा होगा, कोई बात नहीं, अब फाइनली आपको समझ आएगा, जो कि असली signum function की डेफिनेशन आपकी बुक्स में दी हुई है। देखो x अपॉन एक्स कट के आपका हो गया one, minus x upon x cut के आपका हो गया माइनस वन, और ये आपका जीरो है ही। तो signum function आपका एफ एक्स को अगर मैं फिर से लिखूं तो ये देगा वन, वन कब देगा, जब x आपका होगा जीरो से बड़ा। ये देगा माइनस वन, माइनस वन कब देगा, जब x आपका होगा जीरो से छोटा। ये देगा जीरो, कब देगा जीरो, जब x आपका होगा जीरो। तो ये आपकी फाइनल डेफिनेशन बनती है signum function की। तो signum function आपका इस तरह डिफाइन है, अगर x आपका पॉजिटिव है तो आपको वन मिलेगा, अगर x आपका नेगेटिव है तो आपको माइनस वन मिलेगा, अगर x आपका जीरो है तो आपको जीरो मिलेगा। ये हुई इसकी डेफिनेशन। अब देखते हैं इसका Graph. ठीक है, Graph में क्या है, ये देखो ये Graph है आपका। Graph में आपकी दो एक्सिस हैं, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस। ठीक है, अब Graph बनाने की जो प्रोसेस होती है वो क्या होती है, आप टेबल बनाते हो, राइट, एक्स की अलग अलग वैल्यू रखते हो और एक्स की वैल्यू के करस्पॉन्डिंग आप एफ एक्स निकालते हो और उसे वाई एक्सिस पे प्लॉट करते हो। ठीक है, अगर एक्स आपका पॉजिटिव है, पॉजिटिव में कुछ भी आ सकता है, one two three, one point one, two point five, three point nine, कुछ भी जीरो से बड़ा, मतलब यहाँ से राइट साइड यहाँ पे एक्स कुछ भी आए तो आउटपुट हमेशा क्या मिल रहा है, आउटपुट हमेशा वन ही मिलेगा। तो ये देखो ये बना दिया वन, और यहाँ पे ये होलो सर्कल है। ये होलो सर्कल क्यों है, क्योंकि x is equal to zero पर तो जीरो है, x is equal to zero पर जीरो है, तो जीरो पर ये जीरो पर मैंने डार्क सर्कल बना रखा है। ये डार्क सर्कल का मतलब है जीरो पर जीरो होगा, पर ये होलो सर्कल का मतलब ये है कि यहाँ पे लाइन नहीं है, यहाँ पे लाइन नहीं है मतलब function यहाँ पे नहीं है, ऑलरेडी यहाँ पे डिफाइन कर दिया जीरो पर। तो अब जीरो के जो आगे वाले पॉइंट है ना, zero point one, zero point two, वहाँ पे जीरो के बाद अगर कुछ भी आता है यहाँ पे कुछ भी, ये सपोज वन है, ये सपोज टू है, ये सपोज थ्री है, ये टू पॉइंट फाइव होगा, ये वन पॉइंट फाइव, इससे आगे जितने भी पॉइंट आएंगे उन सब पे ये function वन प्रोड्यूस करेगा। तो वन ये स्ट्रेट लाइन बन जाएगी आपकी y is equal to one. ठीक है, सिमिलरली अगर x zero से छोटा है, मीन्स लेफ्ट साइड यहाँ पे अगर माइनस वन है, माइनस टू है, माइनस थ्री है या टू पॉइंट फाइव है माइनस का, कुछ भी वैल्यू अगर x zero से छोटी होगी तो ये आपका एफ एक्स माइनस वन देगा। माइनस वन देगा मतलब ये देखो माइनस वन, ठीक है। और एफ एक्स मतलब क्या होता है, वाई ही तो आपका एफ एक्स होता है, है ना, वाई आपका एफ एक्स होता है। जो एफ एक्स की जो वैल्यू होती है वो आप वाई एक्सिस पे रिप्रेजेंट करते हो। तो वन को मैंने यहाँ पे रिप्रेजेंट किया और माइनस वन को मैंने यहाँ पे रिप्रेजेंट किया, तो ये आपका हो गया Graph. किसका Graph? Signum function का Graph. तो बहुत ही सिंपल Graph है इसका, डेफिनेशन के अकॉर्डिंग आपको बिल्कुल ईजी आ जाएगा, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं Graph के बाद इसकी Domain और रेंज की। Domain की बात कर लेते हैं। तो Domain आपको, Domain होता क्या है आप सबको पता है। एक्स की वो वैल्यूज़ होती हैं जिन पर function डिफाइन होता है, मतलब एक्स की वो वैल्यूज़ जिन पर एफ एक्स डिफाइंड हो, जिन पर एफ एक्स क्या हो, डिफाइंड हो। डिफाइंड होने का मतलब है एफ एक्स की वैल्यूज़ इन्फिनिटी नहीं आनी चाहिए, ठीक है, और कुछ भी आ जाए, अगर इन्फिनिटी आ जाती है एफ एक्स की वैल्यूज़, जिस एक्स पर एफ एक्स की वैल्यू इन्फिनिटी आ जाए उस एक्स पर function डिफाइन नहीं होता, तो वो एक्स Domain में नहीं लेते, ठीक है। अब देखिए जरा इस function को, क्या यहाँ पे कोई ऐसी वैल्यू है एक्स की जिस पर function डिफाइन नहीं है? देखो आप एक्स में जीरो से बड़ी संख्या कुछ भी दे सकते हो, आप एक्स में जीरो से छोटी संख्या कुछ भी दे सकते हो, और आप एक्स में जीरो भी दे सकते हो। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे ऐसा कोई नंबर रह नहीं गया है कि जो रह गया हो, ऐसा कोई नंबर यहाँ पे बचा ही नहीं है कि जिसको नहीं रख सकते, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है यहाँ पे, आप कुछ भी रख दे सकते हो यहाँ पे, कुछ भी मतलब set of real number R, तो Domain इसकी हो जाएगी आर। आर आपको पता है set of real number, set of real number में आपका सब कुछ रहता है जो कि आप नंबर लाइन में रिप्रेजेंट कर सकते हो, जीरो वन से लेकर प्लस इन्फिनिटी और इस साइड आपका माइनस इन्फिनिटी चलता है। तो ये सब सारे आपके real number are में आते हैं, आर इन सबको कवर करता है। आर में one point one, one point two, zero से वन के बीच में इन्फाइनाइट पॉइंट होंगे, वो सब आपके आर में आ जाएंगे, इसलिए आपकी इसकी Domain हो जाएगी आर, क्योंकि इसमें कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। अब बात कर लेते हैं रेंज की। रेंज क्या हो जाएगी? तो रेंज होती क्या थी? रेंज होती थी आपकी जब आप जो आपकी Domain आती थी ना, एक्स की वैल्यूज़ जिन पर function डिफाइन है, अब उन वैल्यूज़ को अगर आप एफ एक्स में रखते हो, ठीक है, जो आपकी एक्स की वैल्यूज़ आती हैं अगर उन वैल्यूज़ को आप एफ एक्स में रखते हो तो एफ एक्स क्या क्या वैल्यू प्रोड्यूस करता है, वो सब वैल्यूज़ आपकी होती हैं रेंज, ठीक है। देखिए अब आप इसमें एक्स में जीरो से बड़ी रखो, जीरो से छोटी रखो या जीरो रखो, आप कुछ भी रखो, आपको या तो जीरो मिलेगा या आपको वन मिलेगा या आपको माइनस वन मिलेगा या आपको वन मिलेगा। इन तीन वैल्यू के अलावा कुछ नहीं मिलेगा। तो आपकी रेंज क्या हो जाएगी? सिंपल, आपकी रेंज में तीन एलिमेंट आएंगे, एक होगा प्लस वन, एक होगा जीरो और एक होगा माइनस वन। ऐसा क्यों? क्योंकि आपको इन तीनों नंबर के अलावा कोई और नंबर नहीं मिलेगा रेंज में।
ठीक है। तो आई होप आपको क्लियर होगा signum function क्या होता है। हमने signum function की डेफिनेशन देखी, ये इस तरह डिफाइंड है। फिर इसको मैंने और ब्रेक किया मॉडुलस function के अकॉर्डिंग, तो ये इस प्रकार बन गया। फाइनली हमको मिला वन माइनस वन और जीरो। फिर इसका Graph आपको समझाया कैसे बनाना है, बहुत ही सिंपल Graph है। और उसके बाद Domain और रेंज बताई, ठीक है। अब नेक्स्ट function आपका आता है ग्रेटेस्ट इंटीजर function, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट function है, ठीक है। तो इसको इसके जस्ट नेक्स्ट Video में मैं डिस्कस करता हूँ, ठीक है। अगर आपको इस Video में कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछिए, ठीक है, डेफिनेटली मैं रिप्लाई करूँगा। और आपको कोई भी सजेशन देना हो या एडवाइस देना हो Video से रिलेटेड तो आप वो भी दे सकते हो, ठीक है। ओके, तो मिलते हैं अगली Video में, बाय बाय।